आज हम बात कर रहे हैं suzlon energy की। सुजलॉन के स्टॉक में आज भी हमने ज़बरदस्त तेजी देखी। पिछले दो तीन दिन से लगातार पॉजिटिव माहौल बना हुआ है। आज स्टॉक नाइन को क्रॉस कर गया, तो क्या आने वाले समय में फिर से ये टू डिजिट में जाएगा या स्टॉक नीचे चला आएगा? यहाँ पे इनसाइडर ट्रेडिंग को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, उसको हम डिस्कस करेंगे। क्या शेयर बेचे गए हैं या खरीदे गए, जानने की कोशिश करेंगे और किसने शेयर बेचे हैं या खरीदे हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है विंड एनर्जी के लिए। क्या है वो गुड न्यूज, उसको भी डिस्कस करेंगे। और आने वाले समय में क्या सुजलॉन में तेजी आ सकती है, क्या ये मल्टी बैगर बन सकता है। वैसे तो मैंने ये स्टॉक आपको वन रुपीज़ से सजेस्ट किया हुआ है, लगातार खरीदारी की सलाह दी हुई है, लेकिन जैसे इसकी प्राइस थोड़ी नीचे आते हैं लोग पैनिक कर जाते हैं और फिर लॉस में शेयर बेच देते हैं। लेकिन मैंने आपको कहा कि नजरिया सिर्फ लॉन्ग टर्म का रख के अगर इसमें बने रहेंगे तो ये वाकई में आने वाले इसमें आपका इन्वेस्टमेंट कई गुना बढ़ा सकता है और बिल्कुल वैसा ही साबित हो रहा है। लगातार अच्छे रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं। आने वाली संभावना क्या है उसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से और जो सारी लेटेस्ट अपडेट उनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज के ट्रेडिंग को डिस्कस कर लेते हैं। स्टॉक ओपन हुआ 8.70 पर, लो बना 8.60 का और हाई है 9.30 का। अंत में क्लोजिंग 9.05 पर रही, जहां पे हमें 5.23% की शानदार तेजी देखने को मिली। यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्टॉक फिर से 9 पे आ चुका है। यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 27 मार्च 2020 को ये 1.85 के आसपास था, बहुत ही नीचे स्टॉक आ गया था। आप देख सकते हैं कि कोरोना की वजह से सब सारे बाजार में शेयर नीचे आए, उस समय ये भी आया, लेकिन फिर दौड़ना शुरू हुआ और उस समय से मैं ये आपको लगातार सजेस्ट कर रहा हूँ। वैसे तो suzlon energy एक समय 400 के ऊपर ट्रेड करता था 2008 में, लेकिन फिर गिरावट का दौर ऐसा है कि बिल्कुल कौड़ियों के भाव में आ गया, लेकिन आने वाले समय फिर से स्टॉक दौड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले एक साल पहले की इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो 5.90 की प्राइस थी और फिर स्टॉक जब दौड़ा तो ये 13 तक चला गया था 17 जनवरी 2022 को। फिर इसमें गिरावट का दौर फिर आया, स्टॉक नीचे आया। इस बार ये रिसेंटली जब ये नीचे गया तो सिक्स रुपये तक वापस जाके आए। काफ़ी लोग उस समय लॉस बुक कर चुके। मैंने कहा था कि इसमें बिल्कुल न बेचे बल्कि खरीदारी का मौका समझे। काफ़ी लोगों ने खरीदारी भी की है। अब जिसने भी खरीदारी की होगी निचले लेवल से उसके लिए तो भी प्रॉफिट बुकिंग का मौका आ चुका है, क्योंकि उस लेवल से लगभग 50% की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। फिलहाल काफ़ी अच्छा स्टॉक दौड़ा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि छः रुपये से स्टॉक नौ पे आया है, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया कम समय में। यहाँ पे अगर हम इसके वॉल्यूम को देखें तो बीएसई में आज थ्री करोड़ सेवेंटी फोर लाख का वॉल्यूम हुआ, सामने वन करोड़ नाइन लाख की डिलीवरी उठाएगी और डिलीवरी का percentage twenty nine point two zero percent है। बात अगर एनएससी की करें तो यहाँ पे नाइनटीन करोड़ नाइन्टी फोर लाख का वॉल्यूम हुआ, सामने सिक्स करोड़ थर्टी एट लाख की डिलीवरी उठाएगी और डिलीवरी का percentage thirty two point zero four percent है। वॉल्यूम को अगर हम एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका नाइन करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले इलेवन करोड़ का वॉल्यूम होता, कल थर्टी करोड़ का वॉल्यूम होता, आज ट्वेंटी सेवन करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो आप देख सकते हो कि ज़बरदस्त वॉल्यूम में बढ़ोतरी हो चुकी है और यहाँ पे बड़े फंड हाउस की खरीदारी ज़बरदस्त तरीके से शुरू हो चुकी है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर वन था सुजलॉन और आप ये समझ सकते हो कि यहाँ पे एफआई की तरफ से अच्छी खासी खरीदारी शुरू हो चुकी है।
और इसके बीच में यहाँ से जो अपडेट निकल के आ रही है, जैसे कि ऑलरेडी हमने पहले डिस्कस भी किया था और हमने वीडियो भी बनाया था जिसमें कहा था कि प्रमोटर ग्रुप से शेयर बेचे गए। तो हमारे पास इनसाइडर ट्रेडिंग की ये डिटेल जानकारी आ चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो सिद्धार्थ बागरेचा ने करीब वन लाख शेयर बेचे और इसकी जो अमाउंट है वो है seventy six lakh forty nine thousand five hundred की, और इन्होंने लेके सोलह से लेके अठारह तारीख के बीच में ये शेयर बेचे इसी महीने की तारीख। अब उसके बाद में करिश्मा बागरेचा जो इन्हीं की फैमिली के मेंबर है, इन्होंने करीब फाइव लाख शेयर बेचे और इसकी अमाउंट है करीब thirty eight lakh fifty thousand की, और ये इन्होंने जो शेयर बेचे वो अठारह तारीख को बेचे। इसके अलावा अगर आप देखें तो पल्लवी बागरेचा ने भी शेयर बेचे और इन्होंने जो शेयर बेचे वो है करीब four lakh twenty five thousand share और अमाउंट है इसकी thirty two lakh forty thousand five hundred की, और इन्होंने सत्रह से लेके उन्नीस तारीख के बीच में शेयर बेचे। तो ये आप देख सकते हो कि ये ऑन मार्केट इन्होंने शेयर बेचे दो तीन दिन के बीच में। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे लगातार आपको शेयर बिकते हुए दिखाई देंगे, इनसाइडर ट्रेडिंग हो रही है और तो प्रमोटर ग्रुप से शेयर खरीदे भी जा रहे हैं और बेचे भी जा रहे हैं। प्राइस बढ़ने के ऊपर उन्होंने एक तरह से अपने शेयर बेच के कुछ प्रॉफिट बुक करने की कोशिश की है। उनको लगता है कि फिर नीचे आएंगे तो खरीद लेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, स्टॉक तो ऊपर की तरफ चले गए। यहाँ पे अगर आप देखें तो यही जो इनसाइडर ट्रेडिंग लगातार सुजलॉन में होती है, इसी वजह से लोगों को बहुत बार डाउट है कि आखिर हो क्या रहा है। तो ये अंदर की बात तो किसी के भी अभी तक समझ में नहीं आ रही कि क्या हो रहा है ये, लेकिन कुल मिला के आप देख सकते हो कि बिजनेस तो बहुत ही शानदार बढ़ रहा है। सुजलॉन जिस तरह से इस बार अपना रिजल्ट डिक्लेयर किया बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो ये जो रिपोर्ट निकल के आ रही है वो एक बहुत ही शानदार है। जिस तरह से आप देखें तो आने वाले समय ग्रीन एनर्जी में इंडिया में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी निकल के आएगी। पूरे वर्ल्ड के अंदर ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में इंडिया तीसरी कंट्रीज़ बन चुकी है, यानी आने वाले समय धीरे धीरे ये जो भी है ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में अपनी और प्रेजेंस को बढ़ाने वाले और बिजनेस को बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें जो सबसे बड़ा योगदान है वो विंड पावर का है, और आप देख सकते हो कि इसके बाद में दूसरे और सारे सोर्सेज है, लेकिन जो सबसे मुख्य सोर्स है विंड एनर्जी, जिसके माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा बिजली आपको बनती हुई दिखाई देगी। इसके बाद में आप देख सकते हो कि जियोथर्मल हाइड्रो पावर है, न्यूक्लियर पावर, सोलर पावर, ये दूसरे सोर्सेज भी है, लेकिन मुख्य सोर्स है विंड एनर्जी का। इस समय पूरी दुनिया में नंबर तीन पे है ग्रीन एनर्जी के माध्यम में इंस्टॉलेशन के मामले में इंडिया, जो लगातार अपने गोल को अचीव कर रहे हैं। दो हज़ार बाईस के लिए इनका 175 गीगावाट का गोल रखा हुआ है और 500 गीगावाट का इंस्टॉलेशन का गोल रखा है सरकार ने दो हज़ार तीस तक के लिए, जो आने वाले समय पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अलग-अलग जो सोर्सेज है ग्रीन एनर्जी के, जिसमें solar power, wind power, geothermal power plant, biogas और इसके अलावा लो इम्पैक्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक। अगर आप ये देखें तो इसके लिए सरकार ने अपनी तरफ से बहुत सारे रास्ते खोल दिए। एफडीआई को हंड्रेड परसेंट परमिशन दे दी है कि आप, आप ये निवेश कर सकते हैं इस सेक्टर में। तो आप देख सकते हो बाहर से इन्वेस्टमेंट आना भी शुरू हो चुका है और लगातार अच्छे पॉजिटिव निर्णय लिए जा रहे हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो लेटर ऑफ क्रेडिट यानी एलसी की सुविधा दी गई, यानी जो भी एडवांस पेमेंट करेगा उनको बेनिफिट दिया जाएगा। यानी सरकार चाहती है कि ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में जो भी बिजली खरीद, जो भी खरीदती है कंपनियां, वो एडवांस पेमेंट करे और जल्द से जल्द पेमेंट करे। कुल मिला के इन कंपनियों के लिए इस समय सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है फंड की, और इसीलिए ज़रूरी है कि जो भी उनका इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन हो वो जल्द से जल्द बिके और उनका पेमेंट उनको तुरंत मिल जाए। तो सरकार अपनी तरफ से कोशिश कर रही है कि इनको इनका बकाया जल्द से जल्द मिले, यानी हो सके तो एडवांस ही मिल जाए। अब यहाँ पे एक और बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। नॉर्वे गवर्नमेंट ने भी अनाउंस किया है कि वो इंडिया में ग्रीन एनर्जी में इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, आने वाले समय में इंडिया का सपोर्ट करने वाले हैं। यानी आप देख सकते हो कि बाहर से लगातार बहुत सारी फॉरेन कंट्रीज है वो इंडिया में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, और इसीलिए आप देख सकते हो कि आने वाले समय में विंड एनर्जी सेक्टर में बहुत बड़ी तेजी आने वाली है। यहाँ पे सरकार ने भी अब प्लान किया है कि पीएलआई स्कीम का बेनिफिट दिया जाए ऑफशोर विंड पावर के लिए भी, और जल्द ही ये घोषणा हो सकती है। सरकार ने जिस तरह से अपना गोल सेट किया है उस ग्रीन एनर्जी के गोल को अचीव करने के लिए विंड एनर्जी का योगदान बहुत ज़्यादा जरूरी है, और सरकार पीएलआई स्कीम लाने वाली है, ऐसा सरकार ने अपनी तरफ से निर्णय लिया है। तो आप समझ सकते हो कि आने वाले समय में विंड एनर्जी सेक्टर में बहुत बड़ी तेजी आने वाली है और इसका फ़ायदा तो मिलेगा ही मिलेगा सुजलॉन को। और जिस तरह से आप देखोगे प्राइस बढ़ रही है वो ये साबित कर रही है कि अब यहाँ पे एफआई की तरफ से ज़बरदस्त खरीदारी शुरू हो चुकी है सुजलॉन में, और इसलिए स्टॉक अब एक तरफा दौड़ने की तैयारी हो चुकी है। लेकिन फिर भी मैं एक बात बोलता हूँ, बार बार जिसने भी अपना शॉर्ट टर्म नजरिया लेके प्रॉफिट बुक, लेकिन फिर भी मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिन्होंने शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया उनको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि स्टॉक लगभग साढ़े छः के आसपास से दौड़ना शुरू हुआ था, आज नौ तीस तक चला गया है। तो ज़बरदस्त करीब पचास प्रतिशत का रिटर्न देखने को मिल रहा है। ऐसे में आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि एक तरफा स्टॉक कोई भी दौड़ेगा नहीं, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग जरूर आएगी, फिर स्टॉक नीचे आएगा, फिर बोलेंगे तो वापस नीचे आ गया। और इसलिए जरूरी है कि अगर आपका नजरिया शॉर्ट टर्म का है तो प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करें। लॉन्ग टर्म वाले बने रहे, कोई चिंता की बात नहीं है, ये आने वाले समय आपके इन्वेस्टमेंट को कई गुना बढ़ाने की ताकत रखता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कम्युनिटी सेंटीमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है, सेवेंटी नाइन परसेंट बाई की कॉल है, फोर्टीन परसेंट सेल की कॉल है, सेवन परसेंट होल्ड की कॉल है। तो ये आप देख सकते हो हंड्रेड में से एट्टी सिक्स परसेंट लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। अब इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं, तो यहाँ से अगर गिरावट हो जाती है तो सेवन पॉइंट नाइन जीरो का फर्स्ट सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो सेवन पॉइंट टू जीरो तक स्टॉक जाएगा और नीचे गया तो फिर सिक्स पॉइंट एट जीरो तक जा सकता है। ये आपको ध्यान रखना है, अगर गिरावट होगी तो फिर स्टॉक नीचे आने की संभावना बनती है। पॉजिटिव माहौल बनेगा तो नाइन का फर्स्ट रेजिस्टेंस है जो ऑलरेडी आज ब्रेक हो चुका है। सेकंड 9.30 का बिल्कुल इसके आसपास से रिटर्न हुआ, इसका मतलब ये भी आपको रेजिस्टेंस ब्रेक होता हुआ दिखाई देगा। अब तीसरा 10.10 का यानी टू डिजिट में स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा। तो तेजी का माहौल बना हुआ स्टॉक अब 10 को क्रॉस करता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन फिर भी short term investor profit book करने की कोशिश करें, लॉन्ग टर्म वाले बने रहे, इसको छेड़े नहीं बल्कि इस समय खरीदारी का मौका समझे और जितना हो सके निवेश करें। ये आने वाले समय आपके इन्वेस्टमेंट को कई गुना बढ़ाने की ताकत रखता है। आप देख सकते हो कि इस बार रिजल्ट बहुत ही ज़बरदस्त रहा है और कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट में ज़बरदस्त बढ़ोतरी है, बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, तो डरने की कोई बात नहीं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।